आज तो मैं बताने वाला था ना वो अ, भगवान, देवता, ईश्वर, इनमें क्या डिफरेंसेस और किस अर्थ में संस्कृत में यूज होते हैं।
ठीक।
तो पिछले बार इस पर क्वेश्चन हुई थी। तो शास्त्रों को देखते हैं, उन शब्दों का जो यूज हुआ है आज मॉडर्न डेज में हिंदू जो शब्द यूज करते हैं उसमें बहुत अंतर मिलता है। पहली चीज है कि देवता, अगर दुनिया में एक इतना ही खूबसूरत और यूनिक कंसेप्ट है देव, देवता, जो आपको किसी भी सिविलाइजेशन में नहीं मिलेगा, पर जिसको हमने भी, हम लोगों ने अपनी इग्नोरेंस के कारण उसकी भी सत्यानाश कर दिया। मैं दो तीन लेवल पर बात करूंगा। एक तो जो उसकी एटिमोलॉजी, ग्रामेटिकल सेंस में क्या मीनिंग है और वो लिटरेचर में किस किस अर्थ में यूज हुआ है और आगे कैसे किस अर्थ में यूज होता है। देवता शब्द की जो एटिमोलॉजी मिलती है, महर्षि यास्क निरुक्त में लिखते हैं, देवो दानात् वा दीपनात् वा द्योतनात् वा द्युस्थाने भवतीति वा। ये संस्कृत छोड़ दीजिए, इसकी सिंपल मीनिंग है देवता शब्द चार रूट से बना है। देना मतलब जो देता है, हु इज गिवर, दीपना जो प्रकाशित करता है, हु मेक्स अदर शाइन, और द्योतना जो खुद ल्यूमिनियस है, प्रकाशक, प्रकाशित है, जैसे स्टार्स वगैरह हैं, और द्युस्थाने भवती तिवा, और जो आकाश में रहते हैं। आकाश में मतलब ये जो स्टार्स हैं ना, जो नक्षत्र वगैरह चमकते हैं, उनको भी देवता कहते हैं। चमकते हुए चीजों को छोड़ दें, देना और दूसरों को शाइन करना, ये दोनों मीनिंग को अगर इन ए नटशेल बताएं, हमारे लाइफ में जिनका भी कोई कंट्रीब्यूशन है, ध्यान दीजिए, I am repeating it, हमारे लाइफ में जिनका भी कोई कंट्रीब्यूशन है या दोज हु आर कंट्रीब्यूटर्स, उनको देवता कहा गया है। दानात् वा दीपनात् वा, मतलब देवता का अगर कोई सही मायने में उसकी स्पिरिट को लेकर ट्रांसलेट करे, इट विल बी कंट्रीब्यूटर्स। और वो कंट्रीब्यूटर्स को हमारे यहाँ दो तरह से डिवाइड किया गया, जड़ और चेतन, इंसेंटिएंट और सेंटिएंट। जो भी लाइफ में कंट्रीब्यूट करते हैं, सूरज है, आकाश है, चांद है, नक्षत्र है, धरती है, वो आपकी नदी है, नाले हैं, पानी है, आग है। हमारे यहाँ इन सबको देवता कही जाती है कि नहीं कही जाती है? अग्नि देवता, वायु देवता, जल देवता, नदी देवता होती है कि नहीं होती है? क्यों उनको देवता कही जाती है? ये भगवान है, ईश्वर है, God है, क्रिएटर है, नहीं, कंट्रीब्यूटर है।
ये नहीं होगा तो हम सरवाइव नहीं कर सकते। तो ये है इंसेंटिएंट जड़ देवता। दूसरी चेतन देवता। चेतन देवता में आपके आ, हमारे यहाँ सबसे फेमस चेतन देवता गाय को देवता मानते हैं ना, गो देवता। तो जब गाय की देवता कंसेप्ट आया तो क्या गाय को हम मानते हैं कि ये सृष्टि सृष्टि करता है? नहीं ना। गाय हमारे लाइफ में सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। गाय मतलब सिर्फ काव नहीं, जो गाय बैल, जो गो, गो शब्द, गो शब्द का संस्कृत में गाय नहीं होता है। गाय की संस्कृत होती है धेनु। गो मतलब गोवंश, कैटल, उसमें सांड बैल गाय तीनों सब आ जाते हैं, बछड़ा सब आ जाते हैं उसमें, क्योंकि एक वो आप समझते हैं गाय की क्या इंपॉर्टेंस है। इसी तरह तो कोई भी हमारे यहाँ जैसे हाथ, जहां जहां हाथी होते हैं, केरला वगैरह में देखेंगे वहां हाथी की पूजा होती है, है ना, सांपों की। तो जो प्राणी लिविंग बीइंग हमारे लाइफ में कुछ कंट्रीब्यूट करते हैं वो भी देवता हैं। फिर उसमें प्राणियों में इंसान आ जाता है, मनुष्य। तो मनुष्यों के लिए भी हमने कहा पितृदेवो भव, मातृदेवो भव, आचार्य देवो भव, तैत्तिरीय उपनिषद। माँ देवता है, पिता देवता है, आचार्य मतलब टीचर देवता है। राजाओं को देवता कहा जाता है, हे देव। जब राजाओं को एड्रेस किया जाता है, जैसे अंग्रेजी में कहते हैं योर हाईनेस, अगर संस्कृत में पता है योर हाईनेस के लिए क्या क्लासिकल यूज होता था? मतलब हिंदी में तो आप कहेंगे महामाननीय, माननीय कहते हैं ना, महामहिम राष्ट्रपति, नहीं। संस्कृत में जब जो सो कॉल्ड योर हाईनेस के लिए शब्द मिलता है देव, और जो योर हाईनेस लेडी हो तो उसको कहा जाता था देवी। मतलब जो क्वींस को, जैसे कैकेयी है, कौशल्या है, सीता है, इनको क्या कहा जाता था? देवी। ये देवी मतलब भगवान नहीं। <laughs> जैसे हनुमान सीता के बारे में कहते हैं, सीता को कहते हैं देवी, मैं आपको ले सकता हूं। वहां देवी का मतलब नहीं कि आप, आप ईश्वर है, मतलब ये दैट्स हाउ हम बड़ों को संबोधित करते हैं, एड्रेस करते हैं। तो अब देवता शब्द का अर्थ आपको समझ में आया, दाना, दीपनाथ, द्योतनाथ। सिंपल भाषा में कहें, जो कंट्रीब्यूटर हैं, जिनके कारण हम शाइनिंग करते हैं, जिंदा हैं, सरवाइव करते हैं, लाइव करते हैं, वो देवता है। वो कोई भी हो सकता है, जड़, चेतन, चेतन में मनुष्य भी, कोई भी है ना, राजा, बॉस, मालिक, टीचर, कोई भी, जो भी देवता है। तो ये सब देवता है। और मॉडर्न हिंदुइज्म में हमने इन देवता कंसेप्ट को रखा है। हम गंगा को, नदियों को देवता मानते हैं, और ऐसा नहीं कि गंगा यमुना को मानते हैं। आप भारत में किसी भी स्टेट में जाओ, वहां कोई भी नदी बहती हो, वहां के आसपास लोग उस नदी को रेस्पेक्ट करते हैं।
जंगल के लिए क्या शब्द आता था? वन देवता, है ना। तो ये हमारे खून में है देवता। वो अलग बात है कि पूजा करने की तरीका हमने बदल डाली, खैर वो आप पूछेंगे मैं बाद में डिस्कस करूंगा। तो क्या जो God जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं वो, वो उसको देवता कह सकते हैं? अगर डेफिनेशन फॉलो करें तो हाँ कह सकते हैं। तो परमात्मा या God को भी देवता कहा जा सकता है भी, पर देवता का अर्थ God नहीं है। देवता का अर्थ है कंट्रीब्यूटर, इल्यूमिनेटर। बात क्लियर हुई? तो कोई भी हो सकता है। एक दूसरी देवता जो बाद में इवॉल्व हुआ, वो क्या? जो पौराणिक कथाएं हैं, जो पुराणों में बताए गए जो कहानियां हैं, उन पुराणों की कहानियों में जो कैरेक्टर्स हैं उसमें तीन तरह के कैरेक्टर हमें मिलते हैं। एक जो वर्स्ट नेचर के कैरेक्टर होते हैं, डेविल नेचर के कैरेक्टर, उनको हमने कहा कि राक्षस हैं। जो बहुत अच्छे डिवाइन नेचर के कैरेक्टर्स हैं, हमने उनको कहा ये देवता हैं। और जो एवरेज लेवल के हैं, हमने उनको कहा मनुष्य हैं। तो वो जो पुराण की कहानियों में जो डिवाइन कैरेक्टर्स डेवलप हुए, उन डेवलप हुए या हैं, उनको हम भी देवता कहते हैं। जैसे शिव, पार्वती, गणेश, विष्णु, लक्ष्मी, इंद्र, कुबेर, वरुण। और ये इन, सिर्फ इंडियन नहीं है, ये जो माइथोलॉजिकल कैरेक्टर को हम देवता कहते हैं, ये एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है। इसमें पुराणों का कोई अपना रोल नहीं है। आप ग्रीक माइथोलॉजी में भी देखिए, है ना, ज्ञान की देवी, विद्या की देवी। आप चाइनीज माइथोलॉजी देखेंगे, आप इजिप्शियन मिस्र की माइथोलॉजी देखेंगे, आप अफ्रीका की माइथोलॉजी देखिए, आप दुनिया के जितने ट्राइबल्स होते हैं, ट्राइबल की जो फोक माइथोलॉजी देखिए, ये माइथोलॉजी के जो कैरेक्टर्स होते हैं, जो सुपरनैचुरल कैरेक्टर्स होते हैं, उनको भी हमारे यहाँ देवता कहा जाता है। अंग्रेजी में उनको भी God नहीं कहा जाता है, डाइटीज या ऐसा कुछ कहा जाता है, अलग अलग जो भी है, क्योंकि ये सब अंग्रेजी में तो नहीं लिखे गए थे। दुनिया में जितने भी माइथोलॉजी, उनमें कोई भी माइथोलॉजी तो अंग्रेजी में नहीं है। तो अंग्रेजी में उन्होंने ट्रांसलेशन जो भी वर्ड किया हो, that's a different thing. Greek mythology Greek में है, रोमन माइथोलॉजी रोमन में है, मिस्र की माइथोलॉजी मिस्र की लैंग्वेज में है, दुनिया की सारे माइथोलॉजी अपने अपनी लोकल लैंग्वेज में है। उनको अंग्रेजी में कोई God गॉडेस कहे, ये कोई मतलब ये अंग्रेजी की प्रॉब्लम है कि उन्होंने ठीक से ट्रांसलेट नहीं कर पाए।
तो देवता का एक दूसरा एस्पेक्ट आपको ध्यान रहा, जो माइथोलॉजी के कैरेक्टर्स होते हैं उनको भी देव देवता कहा जाता है। आज के हिंदू धर्म में, जो मॉडर्न डेज की हिंदू धर्म में जिनको हम पूजा करते हैं, वो माइथोलॉजी के कैरेक्टर्स हैं जिन जिन देवी देवता के रूप में पूजा करते हैं। अच्छा, मॉडर्न हिंदुइज्म में दोनों देवता होते हैं। हम पानी को क्यों देवता कहते हैं, नदी की क्यों देवता कहते हैं, गाय को क्यों देवता कहते हैं, और शिव, विष्णु, Brahma, लक्ष्मी, सरस्वती को क्यों देवता कहते हैं? दोनों के अलग अलग डिफरेंट रीजन्स हैं। एक माइथोलॉजी के सुपरनैचुरल कैरेक्टर, दूसरा जो डे टू डे लाइफ में जो हमारे कंट्रीब्यूटर है, उसमें इंक्लूडिंग paramatma भी देवता। फिर मैं भगवान शब्द पर आता हूं। भगवान की जो लिटरेरी मीनिंग, पहले तो आपको उसकी एटिमोलॉजी समझेंगे। जैसे अगर आप संस्कृत नहीं भी पढ़ते, हिंदी जानते हैं, तो आप जानते हैं रिच मैन को धनी या धनवान, गुणी गुणवान, है ना, बुद्धि, किसके पास बुद्धि है तो बुद्धिमान, ज्ञान है तो ज्ञानवान। वान शब्द संस्कृत में समवन हु पोजेस समथिंग, है ना, नहीं तो जैसे धनवान, ज्ञानवान, श्रीमान, श्रीमान, मान और वान दोनों यूज होते हैं। तो इसी तरह भगवान का क्या अर्थ होगा? समवन हु पोजेस भग। ये भग क्या होता है? भग ऐश्वर्य। और अलग अलग शास्त्रों में, इवन पुराणों में छह तरह के ऐश्वर्य को, ऐश्वर्य की छह कैटेगरी, छह तरह की बताई। मतलब इसको अब मैं अगर आपको सिंपल वे में आपको समझाऊं, जिन चीजों से आप दूसरों से बड़ा बनते हैं वो सब ऐश्वर्य की कैटेगरी में आती है। पैसा, धन, पावर, ये भी ऐश्वर्य में आता है। सुंदरता, ब्यूटी, ये भी ऐश्वर्य में आता है, श्री जिसको कहते हैं। रूलिंग मतलब डोमिनेट करना, किसी पर रूल करना, ये भी ऐश्वर्य में आता है। ज्ञान, देखिए जिनके पास ज्ञान होता है वो भी रूलर, वो भी डोमिनेट करते हैं। ज्ञान, ये भी छह तरह की भगा या ऐश्वर्य का वर्णन है। जिनके पास इनमें से कोई एक या एक से ज्यादा हो तो सब भगवान कहलाते हैं। भगवान के अगर आप अंग्रेजी में ट्रांसलेशन करें, आपको पता है ब्रिटेन में जो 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 अपर हाउस है उसको कहते हैं हाउस ऑफ लॉर्ड्स। ये लॉर्ड कौन होते हैं? अभी वहां आपको सरनेम, उनको टाइटल मिलता है लॉर्ड। जो सोसाइटी में अपने अपने फील्ड में भग ऐश्वर्य को कुछ अचीव किया, कोई नॉलेजेबल है, कोई पावरफुल है, कोई बिजनेसमैन है, कोई वेल्दी है, कोई अच्छे बड़ा डॉक्टर, जो अपने अपने फील्ड में भग ऐश्वर्य को प्राप्त किया, उनको वो सिलेक्ट करते हैं as a member of the lord of the house, और उनकी टाइटल भी बन जाता है लॉर्ड। अंग्रेजी में लॉर्ड God के लिए भी यूज होता है, इंसानों के लिए भी यूज होता है। सेम हमारे यहाँ संस्कृत में आज भी होता है ये जो भगवान शब्द है, जो ऐश्वर्य जिसके पास है, ऐश्वर्य में से कोई भी हो। अब आप लोग जिनमें जो वाल्मीकि रामायण पढ़ते आ रहे हैं, आपको सैकड़ों जगह मिलेगा जो वाल्मीकि से मिलते हैं, कहते हैं भगवान। कोई ऋषि मुनियों से मिलते हैं, कहते हैं भगवान। जैसे मुंडक उपनिषद में आप पढ़ते हैं ना, वह कहते हैं भगवो अध्येमी, कहते हैं भगवान मैंने ये ये सब पढ़ा है। अंगिरस के पास आकर शौनक पूछते हैं कि हे भगवान मैंने ये ये सब पढ़ा है, पर मुझे कुछ वैक्यूम अभी भी है, कुछ ऐसा बताइए जिसको जानने पर और कुछ बते नहीं, नचे नहीं। तो गुरुओं को, अपने से बड़ों को, माता पिता को, राजाओं को भगवान कहने, ऋषि मुनियों को, जो बहुत रिच पर्सन है, जो पावरफुल है, उनको भगवान कहने की ट्रेडिशन हमारे यहाँ है, बिल्कुल जैसे कि एंशिएंट ब्रिटेन कल्चर में लॉर्ड कहने की। ये आज भी है। जो संस्कृत पढ़ते हैं, ट्रेडिशनली संस्कृत पढ़ते हैं, जब हम अपने गुरुओं से मिलते हैं या अपने से किसी बड़े से, जब संस्कृत में हम उनको ग्रीट करते हैं, हम अभी भी बोलते हैं भगवान अभिवादये, हे भगवान आपको अभिवादन मतलब I am greeting you. तो अभिवादये मतलब अभिवादय मतलब I am greeting you, और वो सर झुका के बोलते हैं। जैसे गुरुकुलों में जब ब्रह्म विद्यार्थी जाता था, वो गुरु के सामने पता है कैसे वो अपना ग्रीट करता था। जैसे आप नमस्ते नमस्कार बोलते हैं, वो बड़ा इंटरेस्टिंग है। वो कहता था भगवान अमुकस अमुक गोत्रोत्पन्न अमुकस्य पुत्रः अमुक नामधेयः अहम, अमुक मतलब सो एंड सो, मैं उसका बेटा उस गोत्र में पैदा हुआ, इस नाम से जाने जाने वाला सूर्य नारायण नंद, हे भगवान आपको प्रणाम, अभिवाद ये अभिवाद है मतलब प्रणाम करना नहीं, मैं आपको ग्रीट करता हूं। आज भी उपनयन संस्कार में ये, ये, ये यही स्टाइल अपनाई जाती है। तो ये जो भगवान शब्द है, इसकी दूसरा अंग्रेजी में अगर ट्रांसलेट करें सर, जब आप किसी को बोलते हैं ना सर लॉर्ड, तो संस्कृत में क्या बोलेंगे? भगवान।
भगवान। और लड़की हो तो अगर फेमिनिन हो, महिला हो तो भगवती, भगवान, भगवती। और ये आज भी यूज होता है, आज भी ये यूज होता है। इस तरह के शब्द संस्कृत में जो ट्रेडिशनल संस्कृत पढ़ते हैं वो आज भी यूज करते हैं। तो क्या ये शब्द परमात्मा के लिए यूज हो सकता है, जो अंग्रेजी में जिसको हम God कहते हैं? परमात्मा सर्व ऐश्वर, सारे ऐश्वर्यों का स्वामी है, तो जितने अच्छे एडजेक्टिव आप किसी के लिए यूज कर सकते हो, परमात्मा के लिए कर सकते हो। पर क्या जहां जहां भगवान आए उसका अर्थ सिर्फ परमात्मा होगा? नहीं। राजा को भी कहा जा सकता है, अपने माता पिता को भी, गुरु को, टीचर को, ऋषि को, मुनि को, किसी रिच मैन को, किसी अपने बॉस को, किसी को भी कह सकते हैं। तो संस्कृत में जहां जहां भगवान आए वो सब परमात्मा नहीं है, नाइन्टी परसेंट तो दूसरे लोग होंगे, जैसे देवता। इसी तरह और एक शब्द भी ध्यान दीजिए, ईश या ईश्वर। अब इनका अर्थ ईश्वर, ईश्वर सेम रूट से आते हैं। ईशी शासन है, मतलब जो, जो रूल करता है, जो ओन करता है, जो मालिक है ना, मालिक या रूलर, मास्टर और रूलर को ईश या ईश्वर कहते हैं। संस्कृत में राजाओं का नाम क्या होता है ना, नृप भी बोलते हैं, नृप, राजा, भूपति, बहुत सारे शब्द हैं। पर आप जैसे व-, व-, वाल्मीकि रामायण में बहुत सारे जगह पढ़ते हैं, हनुमान जब बात करता है अपने सुग्रीव के बारे में क्या कहता है? वानरेश, वानरेश्वर, किष्किंधेश्वर। और ये एक जगह खुद बोलता है कि मैं ईश्वर होकर भी समझ नहीं पाया ठीक से। हन-, अब वहां ईश्वर का मतलब क्या, हनुमान कहता है कि मैं ईश्वर हूं? नहीं, मैं अपनी सेंसेस को कंट्रोल करने की एबिलिटी मेरे में है। I am the owner of my senses, still I could not control my senses. मुझे गुस्सा आया और मैंने आग लगा दिया। वो जो सुंदरकांड में आप पढ़ते हैं, राजाओं को भी ईश्वर कहा जाता है, ईश कहा जाता है। तो ईश्वर का मतलब या ईश का मतलब होता है रूलर या मास्टर, कोई भी हो सकता है। क्या परमात्मा को ईश्वर कहा जा सकता है? डेफिनेटली, वो सबका मालिक है। पर जहां जहां ईश्वर है, ईश है, वो परमात्मा है नहीं। अच्छा, अब भगवान के लिए और क्या शब्द आता है God के लिए हमारे यहाँ? ब्रह्म। ये ब्रह्म शब्द, Brahman आता है ना, Brahman जो वेदांत में। क्या Brahman कहने से परमात्मा का अर्थ होगा? नहीं। <laughs> ध्यान दीजिए, क्योंकि उपनिषदों में Brahman शब्द मोस्टली वेद उपनिषदों में यूज हुआ है।
और जो वेदांत क्लास में आते हैं, उन्होंने पुराने आए हैं, उनको पता होगा। तो Brahman शब्द का लिटरेरी मीनिंग होता है फैलता है, any anything और being which has a potential to spread और which is all परवेश, जो प्रवेश करता है सब जगह होता है। तो उसके लिए दिया अन्नम वै ब्रह्म। अन्न समझते हैं, अनाज, ग्रेन्स को ब्रह्म कहा। ज्ञानम वै ब्रह्म, नॉलेज को, क्यों? ज्ञान फैलता है। एक मैं एक जने को सिखाऊं, सौ जनों को सिखा सकता है। ग्रेन्स, अब एक धान एक गेहूं लगाओ, उसमें इतने सारे गेहूं आएंगे। पुत्रो वै ब्रह्म, संतान प्रोजेनी की ब्रह्म का, क्यों? अब एक बच्चा पैदा करके 500 साल के बाद आओ, पूरी गांव बसा होगा। मतलब आपने एक बच्चा पैदा किया, उसने चार पैदा किया, चार ने 16 पैदा किया, फैलता है ना। तो ऐसे कितने ज्ञान नॉलेज को, कितने सारी चीजों को ब्रह्म कहा गया। क्या परमात्मा भी ब्रह्म है? क्योंकि ऑल परवेसिव है। तो क्या परमात्मा को ब्रह्म कहा जा सकता है? वह कहा गया है, कहा गया है। पर क्या जहां जहां Brahman शब्द है उसका अर्थ परमात्मा है? नहीं। तो you have to be careful. क्योंकि परमात्मा के लिए और एक शब्द आता है आत्मा, केवल आत्मा। आत्मा का मतलब होता है जो चेतन, जिसको आप चेतन कहते हैं, कॉन्शियसनेस कहते हैं, उसी को नॉर्मली हम आत्मा कहते हैं। तो उपनिषदों में God के लिए बहुत जगह आत्मा शब्द आया है। तो क्या आत्मा शब्द का अर्थ परमात्मा नहीं? आत्मा शब्द का अर्थ इंडिविजुअल सोल भी है, परमात्मा भी है। और कभी-कभी आत्मा शब्द तो ऐसे भी आया है, बॉडी को भी आत्मा कहा, कहीं कहीं माइंड को भी आत्मा कहा। अब जैसे आम बातचीत में जैसे आप कहते हैं ना, constitution is the soul of democracy. What does it mean? This is the soul of this institution. Core है, जिस जिस टॉपिक पर, जिस कॉन्टेक्स्ट पर आप बात कर रहे हैं, उसका जो कोर है उसको अंग्रेजी में सोल कहते हैं। संस्कृत में भी उसके लिए आत्मा शब्द आया है। कहीं कहीं शरीर को भी आत्मा कहा गया, कहीं माइंड को भी आत्मा कहा, कहीं प्राण को भी आत्मा कहा, कहीं सोल को भी आत्मा कहा, कहीं परमात्मा को भी आत्मा कहा। मतलब आत्मा शब्द नॉर्मली यूज हुआ है द कोर, जिसके बिना कोई चीज नहीं हो सकता, which is the centre, which is essential, उसके लिए आत्मा शब्द आता है। तो क्या जहां जहां आत्मा है उसका अर्थ परमात्मा नहीं?
परमात्मा के अर्थ में भी आत्मा हो सकता है। दो शब्द ऐसे हैं जिसमें कोई डाउट नहीं हो सकता, वो दो शब्द सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ God को ही बताते हैं और कोई नहीं। एक है परमात्मा, परम कहते हैं सुप्रीम, आत्मा कहते हैं सोल। तो सुप्रीम सोल मतलब सुप्रीम तो सुप्रीम है, तो सुप्रीम सोल तो एक ही होगा, वो God होगा और कोई नहीं। पर प्रॉब्लम है कि परमात्मा वर्ड नॉर्मली शास्त्रों में यूज नहीं होता है, कहीं नहीं मिलेगा। पर शास्त्रों में जो शब्द यूज हुआ है और आज भी यूज होता है, एक शब्द जो सिवाय God के और कोई अर्थ नहीं हो सकता, वो है, एनी गेस? आप में से कोई अनम्यूट करके बताइए, पहले बहुत बार डिस्कशन हुआ है।
प्रणाम। ओम।
ईश्वर, हाँ जी, या ओम।
ओम। ओम।
ओम। सर्वे वेदा यत् पदमामनन्ति तपांसि सर्वाणि च यद्वदन्ति यदिच्छन्तु ब्रह्मचर्यं चरन्ति संक्षेपेण तद्ब्रवीमि ओमिति कठोपनिषद। यमराज आचार्य यम नचिकेता को कहते हैं। ये जो ओम है जिसको हम लोगों ने सत्यानाश उसका भी कर डाला। अब हमें क्या एलर्जी हुई ओम बोलने में, अब हम ओम की जगह हरि ओम, शिव ओम, पता नहीं क्या क्या जोड़ के बोलते हैं। खाली ओम बोलने में क्या हमारी सरदर्द हो गई। ये ओम अकेला शब्द है। जब आप ओम बोलते हैं, इट्स सिर्फ एंड सिर्फ एंड सिर्फ परमात्मा को ही डिनोट करता है। और शायद यही कारण रहा कि आप कोई भी sanatan dharma के शास्त्र देखिए, कोई दर्शन शास्त्र, वेद, उपनिषद, ब्राह्मण, आरण्यक, धर्मशास्त्र, इंक्लूडिंग पुराण, सब में परमात्मा के लिए जब बात होती है तो जहां उनको एक्सक्लूसिवली परमात्मा बताना हो तो वहां ओम बोलते हैं। और इसीलिए हमारे यहाँ ये नियम बताया गया, आप कोई भी काम करो, किससे शुरुआत करो? ओम से। ये नहीं बोला आत्मा बोल के शुरू करो, ये नहीं बोला Brahma बोल के शुरू करो, ये नहीं बोला परमात्मा बोल के शुरू करो, क्या बोला? ओम। तो हिंदुओं के लिए, भगवान के लिए, जब God के लिए जो एक शब्द आपके ऋषि मुनियों ने दिया, वो दिया ओम। हर बात में ओम, मंत्र शुरुआत करते हो तो ओम। अब वो तैत्तिरीय उपनिषद में आता है, है ना, कि जब आप कोई चीज शुरू करते हो तो ओम, जब आप खत्म करते हो तो ओम, है ना। अब खाना खाने से पहले ओम। मंत्र कोई बोलने की जरूरत नहीं। बच्चा पैदा होता है उसमें कान में क्या क्या बोलो? ओम।
क्यों? हमारे लिए ओम ही भगवान। और शास्त्र में आता है, जैसे पतंजलि लिखते हैं तस्य वाचक प्रणव, परमात्मा का वाचक नाम क्या है? प्रणव है, ओंकार है। पूरे सामवेद उद्गीता क्या है? अभी अपने वेदांत में डिस्कशन पढ़ा, उद्गीता ओम है। तो ओम अकेला एक शब्द था जो परमात्मा को ही इंडिकेट करता था, बाकी सारे शब्द किसी के इसके लिए भी यूज हो सकते हैं, परमात्मा के लिए भी यूज हो सकते हैं।
So Acharya ji, <clears throat> it is a uh, it is a hearsay, and I want to confirm. Om is not, I believe, Om is not only for Hindu religion. Om is also same, maybe that kind of a sound bite is there in other religions, including supposedly, and I have not experienced that, that if you go in a space or in out, the only word you could hear is Om, and it has, whether it is mystery, whether it is this. Now, I want to know if what is your point on that.
तो क्योंकि ये sanatan dharma का विषय है, तो जो sanatan dharma से जो बाकी रिलीजन आए, जैसे बुद्धिज्म है, जैनिज्म है, सिखिज्म है, सब में ओम ही है परमात्मा का नाम। बुद्धिज्म में भी ओम के साथ वो परमात्मा मानते नहीं, पर तब भी उनकी हर चीज ओम से ही शुरू होती है। जैसे हमारे लिए ओम की इंपॉर्टेंस है, तो बुद्धिज्म में भी ओम का ही इंपॉर्टेंस है। जैनिज्म में भी परमात्मा को नहीं मानते, तब भी वो ओम के साथ सब कुछ शुरू करते हैं। सिखिज्म तो है ही भगवान को मानते हैं, और वो उनका तो है एक ओमकार, उनका जो पहला सबसे फेमस है।
एक ओंकार सतनाम करता पुरुष निर्भव निर्वैर अकाल मूरत मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद।
हाँ, वाह वाह वाह।
जप आदि जप आदि।
आपको कभी हिंदुओं का भगवान क्या है ठीक ठीक समझना है ना, सिखों की ये पहली लाइन को ठीक से समझ लीजिए। सिखों की ये पहली लाइन, और ये उन्होंने वेद उपनिषद से लिया है। एक ओंकार परमात्मा अकाल, जो भी वो बोलते गए है ना, अशब्द, वो सब उपनिषद। यही है एक्चुअली sanatan dharma के ईश्वर की डेफिनेशन, जो सिखों की पहली प्रार्थना में आती है। जिस
गुरु जी आपने कहा तस्य वाचक प्रणव, तो प्रणव शब्द जो है वो ओम सिग्निफाई करता है कि ओम शब्द ही को।
प्रणव को ओंकार को प्रणव कहते हैं, क्योंकि प्रणव का अर्थ होता है प्रकर्षेण नुयते इति प्रणव। जिस शब्द के द्वारा परमात्मा को एड्रेस किया जा सके या स्तुति किया जा सकते उसको प्रणव कहते हैं। तो Om is the only word through what you can address God. Indic जितने भी रिलीजन है सब में ओम की, ओम का ही परमात्मा के अर्थ में यूज होता है, या नहीं परमात्मा को नहीं भी मानते तो भी ओम वहां सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है। बाकी रहा दूसरे रिलीजनों में, क्योंकि कभी sanatan dharma पूरे जब जब दूसरे रिलीजन तो बाद में सब आए, तो आप यूरोपियन लैंग्वेज में देखेंगे या ये जो आमीन शब्द वो यूज करते हैं, ओमेन शब्द यूज करते हैं, ये ये ओमकार का ही बिगड़ा हुआ फॉर्म है। ये जो मुसलमान भी कहते हैं हर चीज में आमीन, उनकी जो प्रेयर खत्म होता है तो आमीन, जैसे हम कहते हैं ओम। और आमीन का वो आमीन कहाँ से है? अरबी से आया, पारसी से। अरबी और पारसी क्या है? वो ओल्डन लैंग्वेज है जो संस्कृत से, मैं ये नहीं कह रहा हूं संस्कृत से डिराइव हुए, संस्कृत अरबी पारसी में काफी ज्यादा क्लोज रिलेशनशिप है। आपको पता है जो नमाज करते हैं ये ये मुसलमान लोग, आप किसी भी ये आप कहेंगे कि आप तो खुद हिंदू हैं इसलिए बोलते नहीं, किसी भी इस्लामिक स्कॉलर से पूछिए, स्कॉलर से ये नमाज शब्द की ओरिजिन क्या है, तो कहेंगे संस्कृत से, नमती, नमन से, झुकना। वो संस्कृत से पारसी, पारसी संस्कृत बहुत क्लोज है, उसमें गया। और इसी तरह आप किसी भी अंग्रेजी को पूछो, ये जो आप ओमनी प्रेजेंट, ओमनी पोटेंट, ओमनीशिएंट की बात करते हो, जिसका मतलब होता है all pervasive, all knowing, all powerful, ये ऑल शब्द ओमनी से आपने ये कौन सी क्या रूट है, क्या क्या इसकी एटिमोलॉजी है ओमनी शब्द का, ये अर्थ करना, उनके पास आंसर नहीं। ये संस्कृत के ओम से ही परमात्मा की जितने भी गुण है वो ओम से आते हैं। मांडुक्य उपनिषद आप पढ़ते हैं ना, मांडुक्य उपनिषद में आपको मिलता है ओम का क्या अर्थ है, मुंडक उपनिषद में भी। तो वो सारे ओमनी प्रेजेंट, ओमनी पोटेंस, ये जो ओमनी वर्ड है जो ऑल है ना, एवरीथिंग में होता है, वो तो ओम के डिराइव्ड है। पर बाय द वे ओम का इन्फ्लुएंस वर्ल्ड के अलग अलग कल्चर में भी, सिविलाइजेशन में रहा है। वो अब चेंज होकर के दूसरे फॉर्म है, पर वो रहा है। ये जो ओम साउंड है, जो भी हमारे ऋषि मुनियों ने या वैदिक साहित्य में इस ओम को चुना गया, उसकी मीनिंग तो आपको पता है, अ उ अम, और उनकी क्या क्या मीनिंग है। पर ये इतना, ये एक प्योरली नेचुरल साउंड है। जैसे आपने कहा स्पेस में जाओ, जो साउंड रिकॉर्ड होता है वो भी साउंड होता है। जब हवा खूब तेज से चलता है, रिकॉर्ड करिए, उसमें भी ओम, जो आप ओम मतलब सिर्फ ओम नहीं बोला होता है ना, ये जो ओम को ऐसे कहा जाता है वन वावेल वन सेमिनाजल। जैसे मैं कहूं ये जो मैं उम कर रहा हूं मुंह बिना खोले, इसमें आपको वावेल की साउंड आ रहा है और एक नेजल की साउंड आ रहा है। दुनिया में कोई एनिमल, पशु पक्षी, गूंगा बहरा नहीं जो ओम नहीं बोल सकता।
बच्चा जब पैदा होता है कुआं कुआं करता है, उसमें भी वावेल और नेजल साउंड है। कहते हैं गाय जब अम्मा करता है तो उसमें भी वही नेजल, सेमी नेजल और वावेल साउंड है। आप दुनिया की किसी भी मोस्ट ऑफ एनिमल की साउंड रिकॉर्ड करेंगे, उसमें वन वावेल, उसमें कंसोनेंट भी आता है। जैसे कोई म्याऊं बोलता है तो उसमें तो माँ तो कम, पर उसमें जो बेसिक एक वावेल और एक सेमिनाजल, और ओमकार का, ओम का क्या डिफिनेशन है, एक वावेल और एक सेमिनाजल। ये वावेल सेमिनाजल किसी भी रूप में, इवन जो डिफ एंड डाउन में कुछ भी नहीं बोल सकता उसको एक थोड़ा धक्का मारो, वो भी बोलेगा। तो ये इतना नेचुरल साउंड है। इवन जो जो बोल भी नहीं सकता वो भी भगवान का नाम ले सकता है, और नेचर की पार्ट है। तो खैर इसकी एक बहुत बड़ी, कभी ओम पर तो मैंने बहुत बार लेक्चर दिया है, पर और कभी रखेंगे तो वो तो है ही। एक चीज है उस दिन में रह गया था जो आप, आप जो मैंने बताया था, बताऊं, जो 33 crore Devata, तो ये शब्द वेदों में आता है, त्रयस्त्रिंशत कोटि, ब्राह्मण ग्रंथों में आता है, बहुत आता है, त्रयस्त्रिंशत, 33। प्रॉब्लम कहाँ हुई? ठीक है, सारा, सारे शास्त्र हमारे क्या कहते हैं, हमारे सारे दुखों का जड़ कहाँ है? अज्ञान, इग्नोरेंस। संस्कृत में कोटि शब्द, कोटि दो अर्थ में यूज होता है। कोटि मीन्स नंबर, करोड़, 10 मिलियन को शायद 1 करोड़ कहते हैं, और कोटि मतलब प्रकार, टाइप्स, है ना, किस कोटि का लाइफ है, व्हाट टाइप ऑफ लाइफ। तो जो शास्त्रों में शब्द आया है त्रयस्त्रिंशत कोटि, मतलब there are 33 types of devatas. Devatas, God नहीं, God तो कभी भी नहीं, नहीं ट्रांसलेशन करना देवता का, गलती से भी नहीं करना। कुछ नहीं आता है तो सिर्फ देव ही लिखो। बहुत लैंग्वेज की ट्रांसलेशन के कारण भी बहुत गड़बड़, क्योंकि आम आदमी सारे पढ़े लिखे सब थोड़े जाए कि शास्त्र पढ़ते हैं। जब आप God लिख देते हो तो God का मतलब तो भगवान ईश्वर परमात्मा हो जाता है। तो लोगों के दोष नहीं, कभी कभी लैंग्वेज में जब हम ट्रांसलेट करते हैं तो हम हमारी लेजीनेस के कारण, अनजाने के कारण हम कोई भी दूसरे वर्ड यूज कर देते हैं, तो इट्स वेरी गड़बड़ हो जाता है। देवता का देवता ही रखिए। ये 33 देवता कौन है? तो वहां कहा अष्टौ वसवः, आठ वसु, एकादश रुद्र, ग्यारह रुद्र, द्वादश आदित्य, बारह आदित्य, बारह आठ कितने हो गए? तीस, ग्यारह, ए, बारह आठ बीस, ग्यारह इकतीस,
एक एक इकतीस हो गए।
इकतीस। आत्मा और यज्ञ, ये तैतीस को उन्होंने तैतीस देवता कहा, तैतीस प्रकार। ये वसु क्या है? वासस्थान, रहने लायक, हैबिटेट। तो आठ वसु उन्होंने गिनाया। ये जो पंच महाभूत है, फाइव बेसिक जो जो पंच महाभूत है, नक्षत्र आदि में देखता हूं अगर वो स्लाइड हो। ये अष्टौ वसवः, ये पांच महाभूत, चंद्र, सूर्य और तारे, नक्षत्र, अष्ट वसु। वसु मतलब हैबिटेट, अबोर्ड, जिस जो जिसके कारण कोई चीज एस्टैब्लिश करता है। एकादश रुद्र, अरे ये रुद्र बड़ा इंटरेस्टिंग है। रुद्र का मतलब क्या होता है? रुलाने वाला। आपको पता है, रोदयति इति Rudra, someone who makes you cry. <laughs> Paramatma को रुद्र क्यों कहा? क्योंकि रुलाते हैं। जब आपको गलत कर्मों के कारण आपको गलत फल देते हैं, या कोई घर में मर जाता है, दुख होता है, करते हैं। अब परमात्मा को शिव भी कहा। शिव मतलब मंगलमय। जब आपके पास सब कुछ अच्छा होता है तो फिर भगवान शिव हो जाता है। जैसे बच्चे होते हैं ना, तो बच्चों के लिए पापा कभी बहुत अच्छा है, पापा I love you, you are the great, you are the best bestest papa of the world. जिस दिन उनका काम बन जाए। जब आप एक दो बार मना कर दो, बच्चा जिद्दी कर रहे हो ना, आप सबसे वर्स्ट पापा हो दुनिया का, है ना। पापा डांट फटकार लगा दे तो जी आप आप वर्स्ट हो, आप बेकार हो, आपके जैसे पापा नहीं होना चाहिए। तो उस दिन वो पापा का रुद्र है। जिस दिन सारा काम बन जाए उस दिन वो शिव है। तो भगवान के साथ ऐसा ही है। आगे जाकर के हमने जो Brahma विष्णु महेश में हमने शिव को रुद्र और शिव कहा, पर रुद्र का अर्थ रुलाने वाला। अच्छा, ये ग्यारह रुद्र किसको कहा, ये इंटरेस्टिंग है। दस प्राण एक आत्मा, जो दस प्राण है, प्राण अपान व्यान समान उदान नाग कर्म कृकल देवदत्त धनंजय, और सोलह एक आत्मा। अच्छा, इनको रुद्र क्यों कहा, दस प्राण और आत्मा को? ये रुलाने का काम क्या करते हैं भाई? ये जब निकल जाते हैं, निकलने की कोशिश करते हैं तो हर आदमी रोता है, और इन्हीं के कारण ही रोते हैं, क्योंकि हर किसी को मरना है तो दूसरे रोएंगे, तो इसलिए इनको रुद्र कहा। ग्यारह आठ कितने हो गए? Twenty nine. अब देखिए बारह आदित्य, आदित्य आदित्य मतलब आप सन लेते हैं, पर नहीं, हमारे शास्त्रों में आदित्य का महीनों को, मंथ, एक साल के बारह महीने को आदित्य कहते हैं। अच्छा, सूरज को आदित्य भी कहते हैं, पता है ना? सूरज को भी आदित्य कहते हैं। क्यों कहते हैं पता है?
इसके एटिमोलॉजी में बड़ा इंटरेस्टिंग है। आदत्ते रसान दत्ते च रसान, जो रसों को देता है, रस मतलब जो एसेंस है, जो एसेंस को देता है और एसेंस को खींच लेता है। सूरज है जिसे पेड़ पौधे प्राणी पशु पक्षी सब जीवन पाते हैं, है ना। और वही सूरज जीवन को सोखता भी है, सुखा देता है, नष्ट कर देता है। तो बारह महीने को बारह आदित्य कहा, क्यों पता है? ये जब बर्थडे मनाते हो ना खुशी से, बीस साल का हो गया। आपको पता है हिंदू ट्रेडिशन में बर्थडे मनाने की कंसेप्ट नहीं था। क्यों नहीं था? क्योंकि आप पच्चीस के हो गए तो पच्चीस साल कम हो गया भाई। अब आपकी सौ साल में से पचहत्तर साल रह गया है, पचास साल कम हो गया है, पचास साल रह गया है, सत्तर साल कम हो गया है, अब जो भी दस बीस पच्चीस साल रह गया है। तो हमारे यहाँ बर्थडे मनाने का कंसेप्ट नहीं था। क्यों नहीं? अब ये समझिए क्या मतलब है। महीनों को आदित्य क्यों कहा, मंथ और ये मंथ को? क्योंकि एवरी डे आपकी एसेंस जो जो लाइफ है वो कम होता जा रहा है। सूरज जो ये ये जो दिन और रात है वो आपकी लाइफ को कम करते जा रहे हैं। आप कहते हैं दिन रात बोल देते, हाँ, पर बारह महीने जो है ये सूरज की गति से वो चलते हैं और हर महीने आपकी लाइफ कम होता जाता है। और खाली कम नहीं होता है, यही बारह महीने से आपकी लाइफ बढ़ती भी है, क्योंकि दत्ते आदत्ते दोनों शब्द है। बच्चा जब पैदा होता है वो ग्रोथ भी मंथ बाय मंथ आप देखते हैं, इट्स ग्रोइंग। और जब आप स्टेबल एज पर आ जाते हैं फिर वो डिकेइंग। और ये month by month, year by year count नहीं करके मंथ बाय मंथ किया। बारह मंथ है, ये बारह मंथ आपके रस, आपके एसेंस को देते भी हैं, आपकी लाइफ बढ़ाते भी हैं और घटाते हैं। दैट्स हाउ बारह महीने को आदित्य कहा। बाद में हमने आदित्य शब्द से सूरज लिया, क्योंकि डेफिनेटली जो बारह जो मंथ है, डे और नाइट है, बेस्ड ऑन द सूरज की जो सर्कल से बनता है, इसको बारह आदित्य कहा।
सर हम हम आयुर्वेद में इसको आदान काल और विसर्ग काल कहते हैं। आ- जो अभी आपने कहा, तो आदान मतलब देना, अ, विसर्ग काल बहुत अच्छा कहा जाता है और आदान काल में बहुत रोग वगैरह होते हैं बिकॉज इट्स टू हॉट, और विसर्ग काल सबके लिए बहुत अच्छा रहता है हेल्थ की दृष्टि से।
हाँ, तो इसको अगर थोड़ी अंग्रेजी या थोड़ी सिंपल भाषा में कहें, बाकी लोग समझ पाए, क्या कहेंगे आदान और विसर्ग को?
मीन्स सूरज जब ये उत्तरायण में जाता है, so from January when the heat starts from March, uh, अ, गुड़ी पाड़वा के दिन से, उस दिन से आदान काल शुरू हो जाता है।
ओ हाँ हाँ, चैत्र प्रतिपदा से। हाँ।
हाँ, चैत्र पति प्रतिपदा से, और बाद आदान काल है तो सूरज अपना सब खींचता है, उसकी गर्मी तभी बढ़ जाती है।
अच्छा, वो आदान काल है। ओके, तो आपके रस कम करता है, पेड़ भी सूखते हैं, इंसान भी सूखता है।
हाँ हाँ, दक्षिणायन में सबसे हेल्थ रहता है, उसको विसर्ग काल कहते हैं।
गुड। हाँ, क्योंकि वो सूरज उस समय देता है, क्योंकि सूरज जब कम रोशनी वाला होता है तब आपको फायदा होता है, तब आप ग्रो करते हैं। Good good.
हाँ, और दिन छोटे हो जाते हैं।
और या इंद्र और प्रजापति, प्रजापति यज्ञों वही प्रजापति, यज्ञों को प्रजापति कहा, यज्ञों को भी देवता कहा, और इंद्र परमात्मा को इंद्र कहा, ऐश्वर्यशाली, और आत्मा जीवात्मा। तो ये तैतीस, थर्टी थ्री टाइप्स ऑफ देवताज हैं, जो एक मतलब ये कोई जनरल स्टेटमेंट नहीं है कि बस हिंदू धर्म में तैतीस ही देवता होते हैं। ये एक पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में, एक डिस्कशन में ये तैतीस देवताओं का कंसेप्ट आया था। पर ये नहीं कि हिंदू धर्म में तैतीस है, करोड़ों भी हो सकते हैं। जैसे आपसे अभी देवताओं की डिस्कशन हुआ, पेड़ पौधा पानी हवा, है ना, पशु पक्षी माँ बाप, मतलब करोड़ों चीजें हैं जो आपके लाइफ की के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं, है ना। वो सब देवता, देवी देवता, देव देवता कहलाएंगे। उनकी कोई अनलिमिटेड नंबर हो सकता है, कोई इनविजिबल विजिबल जो भी कंट्रीब्यूटर है, इल्यूमिनेटर है। पर ये एक पर्टिकुलर कॉन्टेक्स्ट में इन तैतीस देवताओं की डिस्कशन हुआ था। तैतीस कोटि मतलब थर्टी थ्री टाइप्स ऑफ देवता। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो अच्छा लगे लाइक भी जरूर करें।